नमस्कार, जय हिंद, मैं हूं raunak.
नमस्ते जी, मैं बउआ, Run Tantra देख रहे हैं, welcome है। और एक बात बताओ, जब आप किसी चीज़ के बहुत नज़दीक पहुंच जाएं और फिर भी वो चीज़ आपको न मिले तो जिस दुख, दर्द, पीड़ा और कष्ट का अनुभव होता है ना, बस इस वक्त इंडियन क्रिकेट फैंस को वही हो रहा है।
हमको मारो, हमको जिंदा मत छोड़ो सालो।
वैसे तो तेरह नंबर को हमारे यहाँ अशुभ माना जाता है, लेकिन परसों रात पूरा India अपनी क्रिकेट टीम को लगातार तेरहवीं बार टी ट्वेंटी मैच जीतते देखना चाह रहा था।
एक ऐसा काफिला जो पिछले साल अक्टूबर में शुरू हुआ था। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में पाकिस्तान और न्यूजीलैंड से मात खाने के बाद अफगानिस्तान, स्कॉटलैंड, नामीबिया को हराया था हमने और इसके बाद न्यूजीलैंड, वेस्टइंडीज और श्रीलंका को तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज में क्लीन स्वीप किया था। ऐसे में वर्ल्ड Record का सपना देख रही Team India को झटका तब लगा जब South Africa की एक फुल स्ट्रेंथ टीम ने बी टीम खिला रही Team India को एक हाई स्कोरिंग मुकाबले में हरा दिया।
साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।
क्या वजह रही इस हार की, इसी बारे में हम बात करेंगे आज की इस वीडियो में और करेंगे दिल्ली में मिली हार का पोस्टमार्टम। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन हमारे चैनल को तब तक सब्सक्राइब करना और ये वीडियो पसंद आए तो और भी लोगों तक जरूर पहुंचाना। और डिस्क्रिप्शन में जाना, अपना गेम्स का लिंक दिया है जिसमें
बउआ की आवाज भी आपको सुनाई देगी। तगड़े गेम्स खेलो, रिवॉर्ड्स जीतो, उससे शॉपिंग करो और टॉप के विनर हुए तो बउआ के साथ ई मीट।
जी हाँ, raunak के साथ ई मीट पे मिलेंगे, फुल मस्ती करेंगे। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, डाउनलोड करो अपना गेम्स। आते हैं रीजन नंबर वन पे। नया कैप्टन था, बैटिंग फ्रेंडली कंडीशन थी, ऐसे में उस कप्तान के लिए बेहद जरूरी था टॉस जीत जाए। Rishabh Pant ने इस मुकाबले को आधा तो तभी गंवा दिया था जब अपने होम ग्राउंड दिल्ली में वो टॉस गंवा गए। इसके बाद हुआ ये कि दो सौ से भी ज्यादा का टारगेट देने के बावजूद South Africa वालों को पता था कि उनको कितना टारगेट चेस करना है, मतलब बाकी का काम आसान बैटिंग कंडीशन और दिल्ली के छोटे ग्राउंड ने कर दिया। पचपन सत्तावन मीटर पर छक्के लग रहे थे। जब किसी ग्राउंड के डायमेंशन इतने छोटे होते हैं तो उस ग्राउंड में चेस करना हमेशा आसान होता है। यही South Africa वालों के साथ हुआ। टारगेट बेशक बड़ा था लेकिन पहुंच के बाहर कभी नहीं था। यही बात दोनों टीमें जानती थी, लेकिन इसका फायदा सिर्फ South Africa को हुआ।
बुरा लगता है भाई, आप लोग भी जानते हो यार।
वजह नंबर दो,
जी हाँ, रीजन नंबर टू की India वर्ल्ड Record नहीं बना पाया और वो है Shreyas Iyer. वैसे तो देखो, एक टीम गेम में किसी एक खिलाड़ी को दोष देना कहीं का न्याय नहीं है, लेकिन मैच में कुछ टर्निंग पॉइंट होते हैं
और दोनों ही बारी ये टर्निंग पॉइंट Shreyas Iyer के रहते घटे। पहली पारी में जब श्रेयस बल्लेबाजी करने आए तो उन्होंने पहली दस गेंदों में चौबीस रन की धुआंधार पारी खेली, यानी मिडिल ओवर में तो उन्होंने धागा ही खोल दिया। लेकिन डेथ ओवर में जब असल में तेज गति से रन बनाने की जरूरत थी तो अय्यर अगली सत्रह गेंदों में सिर्फ बारह रन बना पाए।
तो एक ही पारी में खेली गई दो तरीके की पारी ये समझ के बिल्कुल बाहर थी। अगर Shreyas Iyer तेज स्पीड से खेलते तो भारत आसानी से 225 क्रॉस कर सकता था और फिर कहानी कुछ और होती।
यही नहीं, दूसरी पारी में फील्डिंग करते हुए रसी वंदर दूसरे का आसान सा कैच छोड़ना अय्यर और Team India को बहुत महंगा पड़ गया। जिस वक्त अय्यर ने यह कैच छोड़ा उस वक्त रसी वंदर दूसरे सौ की स्ट्राइक रेट से भी बैटिंग नहीं कर रहे थे, लेकिन इसके बाद उन्होंने सोलह गेंदों में छियालीस रन जोड़ दिए।
खुद रसी वंदर दूसरे ने बोला कि कैच छूटने के बाद उन्होंने तय किया कि वो मैच जिताकर ही वापस जाएंगे, यानी अय्यर की कैच ड्रॉप ने रस्सी के लिए फुल मोटिवेशन का काम कर दिया भाई साहब।
बात तो सही है।
अब आते हैं रीजन नंबर थ्री पर, जिसकी वजह से India वर्ल्ड Record बनाने से चूक गया,
South Africa का होम कंडीशन से परिचित होना था रीजन नंबर थ्री। देखिए, जब कोई होम सीरीज होती है तो होम टीम को एडवांटेज इसलिए होता है क्योंकि उनको मैदानों और मौसम के बारे में पूरी जानकारी पहले से होती है। इस केस में यह जानकारी South Africa के पास भी थी क्योंकि उनकी प्लेइंग इलेवन के लगभग सभी प्लेयर्स पिछले तीन महीने से आईपीएल के लिए India में ही मौजूद थे। यानी उन्होंने मार्च से लेकर के जून तक मौसम बदलते देखा, गर्मी सहन कर लेने का जज्बा भी जुटाया और इतना वक्त बिता लिया कि Team India का होम एडवांटेज समाप्त हो गया। उनके बल्लेबाजों का यहां की पिचों पर खेलने का फुल अभ्यास हो चुका था। David Miller ने अपनी पारी वहीं से आगे बढ़ाई जहां से उन्होंने गुजरात के लिए छोड़ी थी। उनको पता था कि रिक्वायर्ड रन रेट अगर बारह के पार भी चला जाए तो भी पैनिक नहीं करने का बंधु, क्योंकि ऐसे कई मैच उन्होंने गुजरात को जिता रखे थे। बस यही बात India के अगेंस्ट चली गई। और याद रखिए कि आगे भी अगेंस्ट जा सकती है क्योंकि आने वाले चार टी ट्वेंटी मैचों में भी South Africa शायद ही अपनी प्लेइंग इलेवन में कोई छेड़छाड़ करे। कुल मिलाकर कहने का मतलब यह है कि
ये सीरीज Team India के लिए अब उतनी आसान नहीं होने वाली जितनी उनको पिछले कुछ सालों में मिली है। वर्ल्ड Record बनाने का मौका तो हमने गंवा दिया, लेकिन अगर सीरीज बचानी है तो कल होने वाले कटक में हमें South Africa को पटक देना होगा। <laughs> आपको क्या लगता है Team India को क्या चेंजेस करने चाहिए, क्या बदलाव करने चाहिए? कमेंट बॉक्स में प्लीज अपने अंदर के एक्सपर्ट को निकालो और कमेंट बॉक्स भर डालो।
साथ में जरूर लिखना कि वीडियो आप देख कहां से रहे हो और हमारे चैनल को भी प्लीज सब्सक्राइब करना। हमको देख के मजा आ जाता है कि यार आपको मजा आ रहा है तो आप सब्सक्राइब कर रहे हो, है कि नहीं। बाकी डिस्क्रिप्शन में अपना गेम्स का लिंक दिया है,
इसमें बउआ की आवाज भी आएगी, गेम खेल के फुल मजा आ जाएगा। जी हाँ,
वहां पर गेम्स खेलो, रिवॉर्ड्स जीतो और अगर टॉप किया ना आपने चार्ट तो हो सकता है आपको raunak के साथ ई मीट में फुल ऑन मस्ती करने का भी मौका मिलेगा। जी हाँ, सो अपना गेम्स को डाउनलोड करो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है और उसी के नीचे हमने अपने दूसरे चैनल क्रिको का भी लिंक दिया है
जिसके दो लाख सब्सक्राइबर्स पूरे हो गए। Thank you, thank you, thank you.
अरे ये कोविड चल रहा है, पप्पी फेंक रहा है तू।
सॉरी, कहने का मतलब ये है कि दो लाख सब्सक्राइबर्स वहां पे हो गए, वहां पर भी अपना आशीर्वाद जरूर बनाना, वहां पे भी जरूर जाना। और युवराज सिंह के फैंस के लिए वहां पर कुछ मस्त हमने डाला है। Thank you for watching, bye bye, take care, जय हिंद।